हेलो दोस्तों, स्वागत है फिर से आपका हमारे इस चैनल Pustak gyan में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे क्लास नाइन्थ के हिंदी बुक kshitij का दूसरा पाठ Lhasa ki oर का आज हम लोग एक छोटा सा सारांश देखेंगे। तो चलिए दोस्तों, देर ना करते हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, इस पाठ के जो लेखक हैं उनका नाम है राहुल सांकृत्यायन जी। तो इनके द्वारा ये जो यात्रा वृत्तांत है ये लिखा गया है। ये जो पाठ है Lhasa ki oर, यह एक यात्रा वृत्तांत है जिसमें लेखक ने जो अपनी पहली यात्रा तिब्बत यात्रा जो उन्होंने की थी उसका जो वर्णन है बड़ा ही, आ, बहुत ही शानदार ढंग से किया है। लेखक ने यह यात्रा सन 1929 और 30 में नेपाल के रास्ते की थी, क्योंकि भारत उस समय अंग्रेजों का गुलाम था और भारतीयों को तिब्बत यात्रा में जाने की अनुमति नहीं थी। इसलिए लेखक ने यह यात्रा जो था वो भेष बदल कर की थी। वो अपने असली रूप में न जाकर भिखारी के वेश में तिब्बत यात्रा में गए हुए थे। लेखक ने जब तिब्बत की यात्रा की थी तब फटी कलिंगपोर्ट का रास्ता नहीं बना था। उस टाइम में जो था वो रास्ता नहीं बना हुआ था। उस समय नेपाल से तिब्बत जाने का एक ही रास्ता था। वैसे यह मुख्यतः व्यापारिक और सैनिकों के लिए रास्ता बना था, जिससे होकर व्यापारी तथा जो सैनिक लोग थे वो आते जाते थे, परंतु इसी रास्ते से नेपाल व भारत के लोग भी आते जाते थे। इसलिए लेखक ने इसे उस समय का मुख्य रास्ता बताया है। लेखक कहते हैं कि रास्ते में जगह-जगह पर चीनी फौजियों की चौकी व किले बने हुए थे, जिनमें कभी चीनी सैनिक रहा करते थे, लेकिन अब वो पूरी तरह से टूट चुके हैं और वो जो है अब वीरान भी लग रहे हैं। लेकिन उस किले के कुछ हिस्से में वहाँ के किसानों ने अपना जो बसेरा है उसे बना लिया है, इसलिए उन किलों के कुछ हिस्से जो हैं वो आज भी आबाद हैं। ऐसे ही एक परित्यक्त चीनी किले, यानी कि प-, परित्यक्त का मतलब हुआ छोड़ा हुआ, जिसे छोड़ दिया गया हो, उसमें लेखक व उनके मित्र चाय पीने के लिए रुकते हैं। तब उन्होंने देखा कि उस समय तिब्बत में जाति पाति, ऊंच नीच, छुआछूत का भेदभाव नहीं था और न ही वहाँ की जो महिलाएं थी वो पर्दा ही करती थी। हाँ, चोरी के डर से निम्न स्तर के भिखारियों को घर में घुसने नहीं दिया जाता था, मगर अपरिचितों के घर के अंदर आने जाने में कोई रोक टोक नहीं थी। अपरिचितों द्वारा चाय का सामान देने पर घर की जो महिलाएं होती थी, बहू या सास होती थी, उन्हें चाय बनाकर दे देती थी। वहाँ पर मक्खन व नमक की चाय पी जाती है।
परित्यक्त चीनी किले से चाय पीने के बाद जब वे लोग चलने लगे तो एक व्यक्ति ने उन्हें दो चीटे, यानी कि चीटे का मतलब होता है प्रवेश पत्र, राहदारी मांगी। ये चीटे उन्हें गांव के एक पुल को पार करने के लिए देनी पड़ती थी। पुल पार करने के बाद वो थोडला के पहले पड़ने वाले आखिरी गांव में पहुंच जाते हैं। यहाँ सुमति की पहचान होने के कारण, सुमति जो है राहुल का जो एक बौद्ध भिक्षु दोस्त है उसका नाम है, उसकी पहचान होने के कारण भिखारी के भेष में होने के बाद भी उन्हें रहने की जो है वो अच्छी जगह मिल जाती है। लेखक कहते हैं कि पाँच साल बाद जब वो इसी रास्ते से वापस लौट रहे थे तब उन्हें रहने की जगह नहीं मिली थी और उन्हें एक झोपड़ी में ठहरना पड़ा था, जबकि वे उस वक्त भिखारी नहीं बल्कि एक अच्छे यात्री के भेष में थे। लेखक की यात्रा का अगला जो लक्ष्य था वो डाडा यानी कि पहाड़ थोडला पार करना था, जो सबसे कठिन हिस्सा था, क्योंकि डाडे तिब्बत में सबसे खतरे की जगह थी। 1600 से लगभग 1700 फीट की ऊंचाई पर होने के कारण दोनों ओर गांव का जो है वो कहीं भी नामो निशान नहीं था। डाकुओं को छिपने की यह सबसे सुरक्षित जगह थी और सरकार भी इस तरह लापरवाह थी, इसलिए यहाँ अक्सर लूटपाट तथा जो हत्याएं थी वो हो जाती थी। चूँकि वे लोग भिखारी के वेश में थे इसलिए उन्हें कोई चिंता नहीं थी, परंतु उनके भी जो मन था उसमें डर बना हुआ था। यहाँ हथियार का कानून भी लागू नहीं था, इसलिए लोग अपनी सुरक्षा के लिए हथियार लग, अपने पास रखा करते थे। लेखक पहाड़ की उस दुर्गम चढ़ाई में जाना मुश्किल था उन्हें लग रहा था, इसलिए दूसरे दिन उन्होंने डाडे की चढ़ाई घोड़े से की। पहाड़ के ऊपर पहुंचकर उन्होंने देखा कि दक्षिण पूर्व और बिना बर्फ और हरियाली के नंगे पहाड़ दिखाई दे रहे थे तथा उत्तर की ओर पहाड़ों पर कुछ बर्फ दिखाई दे रही थी। वहाँ स्थानीय देवता का एक मंदिर भी बना हुआ था। पहाड़ से उतरते समय लेखक का जो घोड़ा है वो थोड़ा धीरे चलने लगा, जिससे उनके साथी जो थे वो आगे निकल गए। वो रास्ता भटक गए तथा वे बाएं रास्ते की ओर, यानी कि जो गलत रास्ता था उस रास्ते से वो डेढ़ मील आगे पहुंच जाते हैं। बाद में जब वो लोग से पूछते हैं तब वो सही रास्ते में आ जाते हैं, मगर तब तक काफ़ी देर हो गई थी, जिससे उनके मित्र सुमति नाराज़ हो गए। परंतु जल्दी ही उनका गुस्सा ठंडा हो गया और वे लनखोर में एक अच्छी जगह पर ठहर जाते हैं। उसके बाद वो तिट्टी के मैदान में पहुंचे, जो पहाड़ों से घिरा एक टापू था, जिसके सामने एक छोटी सी पहाड़ी दिखाई पड़ती थी, जिसका नाम तिट्टी समाधि गिट्टी था। आसपास के लोगों में सुमति के बहुत ही ज़्यादा परिचित लोग थे, इसलिए वो उनसे मिलना चाहते थे और उन्हें बोध गया के लायक कपड़ों के गंडे भी देना चाहते थे। परंतु लेखक ने उन्हें मना कर दिया और ल्हासा पहुंचकर पैसे देने का वादा किया। सुमति मान गए और उन्होंने आगे बढ़ना शुरू कर दिया। उन्होंने सुबह चलना शुरू नहीं किया था, इसलिए उन्हें कड़ी धूप में आगे बढ़ना पड़ रहा था। कुली न मिलने पर वे अपना सामान पीठ पर लादे और हाथ में डंडा लिए चल रहे थे। सुमति यहाँ एक और यजमान से मिलना चाहता था, इसलिए उन्होंने बहाना कर टोकर विहार की ओर चलने को कहा। तिब्बत की ज़मीन छोटे बड़े जागीरदारों के हाथ में पूरी तरह से बटी हुई थी। इन जागीरदारों का बड़ा हिस्सा बौद्ध मठों को भी जाता था। अपनी अपनी जागीर में हर जागीरदार कुछ खेती खुद भी करता था, जिसके लिए मजदूर उन्हें बेगार में मिल जाते थे। बौद्ध भिक्षु भी खेती की निगरानी जो है वो किया करते थे। लेखक शेखर की खेती के मुखिया नमसे, जो एक बौद्ध भिक्षु थे, उनसे मिले। उनके मठ में एक अच्छा मंदिर था जिसमें बुद्ध वचन की हस्तलिखिया 103 पोथियां रखी गई थी। लेखक इन्हें पढ़ने में व्यस्त हो गए। इसी दौरान सुमति ने आसपास के अपने यजमानों से मिलकर आने के लिए लेखक से पूछा, जिससे लेखक ने खुशी खुशी मान लिया। दोपहर तक सुमति वापस आ जाते हैं। चूँकि तिट्टी वहाँ से ज़्यादा दूर नहीं था, इसलिए उन्होंने अपना सामान पीठ पर उदाया, उठाया और नमसे से विदा लेकर वे लोग आगे चले जाते हैं। नमसे यानी कि जो बौद्ध भिक्षु थे उनसे वे लोग विदा लेकर आगे चल पड़ते हैं। तो दोस्तों, यह था इस पाठ का एक छोटा सा समरी। तो इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप हमारे चैनल पर बने रहिए और हमारे वीडियो को देखते रहिए। दोस्तों, अंत तक हमारे इस चैनल पर बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।